तो hello dosto, मेरा नाम है सागर, आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel poultry guides. तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं broiler बर्ड्स का जो लीवर प्रॉब्लम है उस बारे में आज हम ए टू जेड बात करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो लास्ट तक देखते रहे और इस वीडियो का लाभ आप लोग उठाते रहे। दोस्तों, पहले बात करेंगे लीवर प्रॉब्लम होता कैसे है, लीवर प्रॉब्लम का सावधानी क्या है, उसका ट्रीटमेंट क्या है, मेडिसिन क्या है, उस बारे में लास्ट में बात करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं सीधा टॉपिक पर। तो पहला टॉपिक, बर्ड्स का जो लीवर है वो ख़राब कैसे होता है, हम लोगों को वो पहले जान लेना है। तो दोस्तों, पहला जो कारण है बर्ड्स ओवर फीड इंटेक करना, मतलब ज़्यादा फीड खा लेना। ज़्यादा फीड खाने से क्या प्रॉब्लम होता है, लीवर पचाने का जो कैपेसिटी है वो है 200 ग्राम। अगर बर्ड्स 250 ग्राम फीड खा लिया, 50 ग्राम एक्स्ट्रा जो बर्ड्स फीड खा लिया तो उसमें प्रॉब्लम ये होता है 200 ग्राम पचा देता है, लेकिन जो 50 ग्राम एक्स्ट्रा फीड खाता है तो वो फीड डायरेक्टली बाईपास होकर बीट के साथ चला जाता है। तो ऐसे कुछ दिन चलने के बाद लीवर के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने लगता है, लीवर को रेस्ट नहीं मिलता है। ऐसे ओवर फीड खाते खाते लीवर भी ख़राब होने लगता है। तो ये चीज़ के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे, जितना फीड बर्ड्स पचा सके उतना ही फीड दे, उससे ज़्यादा फीड ना दे। बर्ड्स का पचाने का क्षमता के हिसाब से ही फीड आप लोग दे। अब दूसरा जो कारण है वो है मेडिसिन को ओवरडोज में यूज़ करना, मतलब बर्ड्स को ओवरडोज में मेडिसिन देना, ये पहला कारण है। वो कैसे, वो हम समझा दे रहा हूँ। मान लीजिए आपका बर्ड 10 दिन का है, 10 दिन में आपका बर्ड्स का जो 100 बर्ड्स के लिए जो डोज है वो 5 एम एल है। आप क्या किया, कोई बीमारी आपका फार्म में लग गया, आप क्या किए जल्दी जल्दी ठीक कराने के चक्कर में आप क्या किए, 5 एम एल के बदले में आप 10 एम एल दे दिए। इसमें प्रॉब्लम क्या होगा, आपका बर्ड्स का मेडिसिन लेने का क्षमता है 5 एम एल, आप दे दिए 10 एम एल, तो क्या इसमें क्या प्रॉब्लम होगा, ये जो ओवरडोज मेडिसिन है ये डायरेक्ट जाके लीवर को अटैक करेगा। लीवर ये मेडिसिन को पचा नहीं पाएगा, क्योंकि लीवर का काम ही है खाना पचाना। तो जब लीवर ये मेडिसिन को पचा नहीं पाएगा तब लीवर अपने आप ख़राब होने लगेगा। तो दोस्तों, ये है पहला कारण। अब दूसरा कारण क्या है, दूसरा कारण है आपका लीटर ख़राब होना और उसमें से अमोनिया गैस निकालना। आपका फार्म में अगर लीटर ख़राब हो गया, उसमें से अमोनिया गैस निकालने शुरू हो गया, तब बर्ड्स को फ्रेश ऑक्सीजन नहीं मिलता है। तो बर्ड्स जब सांस लेता है तो ऑक्सीजन, फ्रेश ऑक्सीजन लेने के लिए बर्ड्स ज़ोर ज़ोर से सांस लेने लगते हैं। तो जब ज़ोर ज़ोर से सांस लेने लगते हैं, वो अमोनिया गैस बर्ड्स के पेट में जाएगा और वहाँ जाकर गैस बनाएगा।
और बर्ड्स का जो पचाने का क्षमता है, लीवर जो खाना को पचाता है उसको ख़राब करने लगेगा। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसका सावधानी क्या है। जब हम लोग मेडिसिन देंगे तो बर्ड्स के क्षमता के हिसाब से मेडिसिन का डोज देंगे। मेडिसिन का जो डोज है वो हम बराबर में देंगे तो लीवर प्रॉब्लम आएगा नहीं। और मेडिसिन देने का जो प्रॉपर तरीका है वो हम एक वीडियो आई बटन में दे रहा हूँ, उसमें आप छोटा टैंक लगा के कैसे मेडिसिन आप प्रॉपर तरीके से दे सकते हो वो हम आई बटन में दे दे रहा हूँ। आप लोग देख के अंदाज़ा लगा सकते हो जो मेडिसिन कैसे यूज़ करना है, कैसे बर्ड्स को सही प्रॉपर तरीके से देना है। आप दूसरा सावधानी क्या है, आपका जो लीटर है फार्म में उसको रेगुलरली रैकिंग करते रहना है। और थोड़ा सा भी जब लीटर ख़राब हो जा होने लगेगा तब चूना उसमें से मिक्स करके रैकिंग करना है, तब लीटर ख़राब नहीं होगा और उसमें से एमोनिया गैस भी निकलेगा नहीं, तो बर्ड्स का जो लीवर है वो भी सेफ रहेगा। जो Liver Tonic है वो किस किस टाइम में आपको देना है, चालीस दिन के अंदर कब आपको Liver Tonic देना है। पहले आपको देना है नौ दस ग्यारह, ये तीन दिन पहले Liver Tonic चलाना है। इस टाइम हम Liver Tonic चलाएंगे toxol. toxol लीवर को भी प्रोटेक्ट करता है और किडनी का भी प्रोटेक्ट करता है। तो चीक्स जब छोटा रहता है, पानी कम पीता है इस टाइम, तो लीवर भी सेफ रहेगा और किडनी भी सेफ रहेगा। तो इस टाइम हम toxol देंगे तो सौ वाट्स के लिए पाँच से छः एम एल देंगे, इससे ज़्यादा नहीं देंगे। तीन दिन। और नेक्स्ट टाइम में और एक बार देंगे जब आपका स्टार्टर फीड से जब फिनिशर में चेंज होगा उसके तीन दिन पहले और एक बार Liver Tonic देंगे। कौन सा Liver Tonic देंगे उस टाइम भी आप toxol भी दे सकते हो और नहीं तो आप लिव फिफ्टी टू भी दे सकते हो। इक्कीस बाईस तेईस ये तीन दिन में आप ये दो मेडिसिन का कोई एक दे सकते हो। तो दोस्तों इस टाइम का जो डोज है हंड्रेड वाट्स के लिए आठ एम एल और ये सेम सुबह में ही देना है, तीन घंटे के लिए देना है, तीन दिन के लिए देना है। इसके बाद हम लोग और एक बार Liver Tonic चलाते हैं, तीस तीस इकतीस ये तीन दिन Liver Tonic और एक बार चला देते हैं। तो इस टाइम बाद फीड ड्रॉप नहीं करेगा, आपका एफ सी आर भी सही रहेगा। और हमारा जो बिजनेस है ये तो एफ सी आर के ऊपर ही है, अगर फीड ड्रॉप करेगा तो एफ सी आर हाई होगा, हम लोगों को पैसा नहीं मिलेगा। तो इस टाइम हम लोग जो Liver Tonic देंगे वो है ब्रोटोनिक, हम लोग ब्रोटोन कहते हैं। इस टाइम आपको देना है ब्रोटोनिक, ये है चार दिन देना है आपको। हंड्रेड वाट के लिए दस से ग्यारह एम एल आपको देना है और सुबह तीन से चार घंटे के पानी के लिए देना है। दोस्तों जब इतना दूर तक आ ही गए हो तब एक लाइक कर दीजिए, एक कमेंट कर दीजिए और एक छोटा सा बटन है सब्सक्राइब भी कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दीजिए। चौदह सितंबर से हमारा ट्रेनिंग वीडियो इस चैनल में मैं लाने वाला हूँ। डे वन से लेके डे फोर्टी तक का जो ट्रीटमेंट है day by day part to part हम समझाएंगे और सिखाएंगे। अगर आप भी सीखना चाहते हो, आपका कोई दोस्त भी सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।